नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar की चीफ मिनिस्टर की कुर्सी आगे आने वाले वक्त में खतरे में पड़ती हुई नजर आ सकती है। लिहाजा भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव को लड़ने की तैयारियों के बीच nitish kumar के सीएम पद से छुट्टी कर देना चाहती है। ऐसे में आने वाले वक्त में एनडीए गठबंधन को खुद अगुवाई करने की तमाम जोर आजमाइश कर रही भारतीय जनता पार्टी का संगठन इस वक्त मजबूती की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लिहाजा दिलीप जायसवाल को यहां पर प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त कर दिया गया है और सम्राट चौधरी के प्रदेश अध्यक्ष पद से छुट्टी कर दी गई है। इसका प्रमुख कारण ये बताया जा रहा है कि सम्राट चौधरी और nitish kumar के बीच पिछले कुछ वक्त में हुई बयानबाजी से एनडीए गठबंधन में दरार देखने को मिल सकती थी, लेकिन आने वाले विधानसभा चुनाव को यहां पर मद्देनजर रखते हुए बिहार की राजनीति में बड़ा सियासी उलटफेर करने की कोशिशें की जा रही हैं और इसको ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी तमाम यहां रणनीतियां भी तैयार करती हुई नजर आ रही है। लेकिन देखना यह होगा कि आखिरकार किस तरीके से वो यहाँ बिहार की राजनीति आने वाले वक्त में करवट बदलती हुई नजर आती है। आपको बता दें कि nitish kumar पिछले करीब 18 सालों से बिहार के लगातार मुख्यमंत्री बनते हुए नजर आ रहे हैं और आने वाले विधानसभा चुनाव में भी nitish kumar मजबूती के साथ चुनाव लड़ने के दावे पेश कर रहे हैं। ऐसे में देखना यह होगा कि आने वाले वक्त में किस तरीके से nitish kumar की राजनीति आगे बढ़ती हुई दिखाई देती है, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से nitish kumar के राजनीतिक उत्तराधिकारी को लेकर भी लगातार सवाल उठ रहे हैं, तो आखिरकार किसके जिम्मे nitish kumar अब अपनी आगे की राजनीति को सौंपते हुए नजर आएंगे। tejashwiyadav लगातार ये दावे करते हुए नजर आ रहे हैं कि nitish kumar हमारे साथ ही रहेंगे और हमारे साथ ही आने वाले वक्त की राजनीति को तय करेंगे। देखना यह होगा कि वाकई में क्या nitish kumar बिहार में बीजेपी को झटका दे करके फिर से यहां पर जेडीयू आरजेडी के साथ मिलकर सरकार बनाते हैं और क्या वाकई में बिहार में बड़ा सत्ता का तख्ता पलट करते हुए नजर आएंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।